जय हिंद प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का एक और नई वीडियो में। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं SSC GD नई भर्ती नोटिफिकेशन के बारे में। सो दोस्तों, SSC की तरफ से GD कांस्टेबल के लिए नई भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। तो आइए दोस्तों देखते हैं नोटिफिकेशन में क्या-क्या देखने को मिल सकता है। दोस्तों इस नोटिफिकेशन को आप SSC की ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर दोस्तों आप मेरे Telegram चैनल को ज्वाइन करके इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा constable GD in central arm police force CAPF SSF and rifleman GD in Assam rifle examination 2024। इसके बाद हम अप्लाई डेट की बात करें फॉर्म की तो 24/11/2023 से लेकर 31/12/2023 के बीच में इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अगर हम बात करते हैं schedule of computer based examination की, फरवरी मार्च 2024 में दोस्तों इसका एग्जाम करा दिया जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको पे लेवल देखने को मिल जाएगा। पे लेवल 3 है और इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये से लेकर उनहत्तर हज़ार सौ रुपये यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको डिपार्टमेंट वाइज वैकेंसी देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे दोस्तों आपको कैटेगरी वाइज सीट देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपका मेल के लिए सीट देखने को मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पे फीमेल के लिए सीट देखने को मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों अगर हम मेल की टोटल सीट की बात करें तो तेईस हज़ार तीन सौ सैंतालीस यहाँ पे मेल के लिए टोटल मेल के लिए टोटल सीट दिया गया है। इसके बाद दोस्तों हम फीमेल टोटल सीट की बात करें तो दो हज़ार सात सौ निन्यानवे यहाँ पे फीमेल के लिए टोटल सीट दिया गया है। अगर हम टोटल सीट की बात करें मेल और फीमेल की तो छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस सीट यहाँ पे दिया गया है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एज लिमिट देखने को मिल जाएगा तो 18 से लेकर 23 ईयर तक इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप एस सी एस टी से हैं तो 5 साल एज रिलैक्सेशन में देखने को मिल जाएगा। अगर ओ बी सी हैं तो 3 साल एज रिलैक्सेशन में देखने को मिल जाएगा। इसके बाद ई एक्स सर्विस मैन है तो 3 साल एज रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों जो यहाँ पे डेट काउंट किया जाएगा वो दोस्तों 1/1/2024 तक यहाँ पे काउंट किया जाएगा। और यहाँ पे दोस्तों दिया है दो एक दो हज़ार एक से लेकर एक एक दो हज़ार छः के बीच में यहाँ पे आपका डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए। इसके बाद नीचे यहाँ पे आपको एजुकेशन एंड क्वालिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों दिया है the candidate must have pass matriculation tenth class examination from a recognised board by university. तो यहाँ पे दोस्तों अगर आपके पास टेंथ का मार्कशीट है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन काउंट किया जाएगा वो दोस्तों एक एक दो हज़ार चौबीस तक आपका जो मार्कशीट है वो दोस्तों कंप्लीट हो जाना चाहिए जो न्यू स्टूडेंट है उनके लिए। इसके बाद अगर आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट है तो यहाँ पे दोस्तों आपको छूट मिल जाएगा। अगर एनसीसी सर्टिफिकेट सी है तो पाँच परसेंट, एनसीसी सर्टिफिकेट बी है तो तीन परसेंट और एनसीसी सर्टिफिकेट ए है तो दो परसेंट यहाँ पे आपको छूट देखने को मिल जाएगा।
इसके बाद अगर हम अप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो ओबीसी जनरल ईडब्ल्यूएस का यहाँ पे सौ रुपये फीस लगने वाला है। इसके बाद अगर हम एससी एसटी और वुमेन कैंडिडेट की बात करें तो यहाँ पे इनका कोई चार्ज नहीं लगेगा। इसके बाद नीचे यहाँ पे आपको सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों हर एक स्टेट के लिए दोस्तों सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन दोस्तों जारी कर दिया गया है। जो आपके नियर अबाउट सेंटर पड़ता है उसको दोस्तों आपको फॉर्म में अप्लाई कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन। तो यहाँ पे दोस्तों आपका 80 क्वेश्चन रहेगा और एक क्वेश्चन यहाँ पे दो मार्क्स का दिया जाएगा। इसके बाद यहाँ पे सब्जेक्ट वाइज आपका दोस्तों डिटेल देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे पार्ट ए की। तो पार्ट ए में दोस्तों यहाँ पे रीजनिंग देखने को मिल जाएगा जो कि 20 क्वेश्चन 40 मार्क्स रहेगा। तो यहाँ पे जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस रहेगा 20 क्वेश्चन 40 मार्क्स। इसके बाद हम मैथमेटिक्स की बात करें, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स की पार्ट सी में, तो 20 क्वेश्चन 40 मार्क्स। इसके बाद हम पार्ट डी की बात करें तो इंग्लिश और हिंदी यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इन दोनों में से आप कोई एक सब्जेक्ट चूज कर सकते हैं। इसका 20 क्वेश्चन रहेगा हिंदी या फिर इंग्लिश का। इसके बाद इसका भी 40 मार्क्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों 60 मिनट आपको देखने को मिल जाएगा एग्जाम के लिए, जो कि 60 मिनट में 80 क्वेश्चन आपको करना रहेगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आ, हर एक लैंग्वेज में दोस्तों आपको पेपर देखने को मिल जाएगा। जो दोस्तों आपका लोकल लैंग्वेज है उसी को दोस्तों आपको फॉर्म में अप्लाई कर देना है। इसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग की। तो 0.25 यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग दिया गया है अगर एक क्वेश्चन गलती रहता है। अगर दोस्तों आपका एक क्वेश्चन गलती रहेगा तो वन बाई फोर्थ मार्क्स यहाँ पे काट लिए जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको डिटेल में सिलेबस देखने को मिल जाएगा रीजनिंग का, general knowledge and general awareness का, इसके बाद मैथमेटिक्स का और इंग्लिश और हिंदी का यहाँ पे आपको सिलेबस देखने को मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों जैसे आप एग्जाम क्वालिफाइड करते हैं, इसके बाद दोस्तों आपका पीएसटी और पीटी कराया जाएगा, जो कि फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट और फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट यहाँ पे कराया जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों अगर हम मेल की बात करें तो पाँच किलोमीटर यहाँ पे चौबीस मिनट में रन करना है। इसके बाद 1.6 किलोमीटर यहाँ पे सात मिनट में आपको रन करना है। इसके बाद हम फीमेल की बात करें तो 1.6 किलोमीटर आपको साढ़े आठ मिनट में यहाँ पे रन करना है। इसके बाद 800 मीटर यहाँ पे पाँच मिनट में रन करना है। इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं यहाँ पे फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट की, जो पीएसटी होता है। इसमें दोस्तों आपका हाइट और चेस्ट मेजरमेंट किया जाएगा। अगर दोस्तों हम हाइट की बात करें मेल के लिए तो 170 सेंटीमीटर, इसके बाद हम फीमेल की बात करें तो एक सेंटीमीटर यहाँ पे हाइट मेजरमेंट किया जाएगा। ये दोस्तों जनरल कोटा के लिए है। इसके बाद दोस्तों अगर आप रिजर्व कैटेगरी में आते हैं जैसे एसटी में, वो एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर मेल के लिए और फीमेल का यहाँ पे 150 सेंटीमीटर। इसके बाद अगर आप अदर स्टेट से हैं, यहाँ पे जो आपको छूट मिलता है रिजर्वेशन में, वो दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। मिनिमम दोस्तों आपका हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होना चाहिए। इसके बाद हम चेस्ट की बात करें सीना की, तो यहाँ पे अगर हम मेल की बात करें तो 80 सेंटीमीटर और यहाँ पे 5 सेंटीमीटर आपको एक्सपेंशन करना है, यानी दोस्तों आपको वहाँ पे 5 सेंटीमीटर अपने सीना को फुलाना है। इसके बाद अगर आप रिजर्व कैटेगरी से हैं, एसटी से हैं, तो आपका 76 सेंटीमीटर बिना फुलाए और यहाँ पे 5 सेंटीमीटर आपको यहाँ पे एक्सपेंस करना पड़ेगा। तो बस दोस्तों मैंने नोटिफिकेशन को अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। उम्मीद करते हैं कि दोस्तों वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।